इन दोनों बच्चों के घर आज तो यहाँ पर मेहमान आए हुए हैं, रिश्तेदार आए हुए हैं और ये तीनों तो ये क्या स्कूटियां लेकर आए हुए हैं। ये तीनों तो बहुत ही सुंदर लग रही हैं। और ये दोनों बच्चे क्या कर रहे हैं? अरे ये क्या इतनी सारी नई नई गाड़ियों के साथ खेल रहे हैं। चलो सबसे पहले इस सफेद रंग वाली को चला के देखते हैं। अरे ये क्या, ये तो चलने वाली है। चलो इस दूसरी वाली, अरे ये क्या, ये तो सभी गाड़ियां तो चलने वाली लग रही हैं। ये पीली वाली, अरे वाह बहुत बढ़िया। लेकिन ये क्या, इन दोनों बच्चों के घर जो रिश्तेदार आए हुए हैं इनको खाने के लिए यहाँ पर ना नमकीन और बिस्किट।
गाइस आज हम जो वीडियो पे रिएक्शन देने वाले हैं वो पप्पू और कप्पू का है। तो पप्पू और कप्पू के घर पे आज मेहमान आने वाले हैं। लेकिन ये क्या हुआ, जैसे ही मेहमान आते हैं तो मेहमान के सामने सिर्फ चाय और नाश्ता रखते हैं, उन्हें कुछ भी नहीं दिया जाता है। तो पप्पू और गप्पू को उसकी मम्मी मार्केट भेजते हैं और खूब सारे वहाँ से फ्रूट, चाहे वाटरमेलन, बनाना, जाम, एप्पल और केले लाने के लिए कहते हैं। लेकिन वो क्या करते हैं, उनके पास जो रिमोट का, का कार रहता है उससे वहाँ मार्केट जाते हैं और वहाँ पे वो गुम जाते हैं। तो स्टोरी बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है। तो तो स्टोरी को एंड तक के देखिए और चैनल को यहीं Subscribe कीजिए।
इन दोनों बच्चों के घर आज तो यहाँ पर मेहमान आए हुए हैं, रिश्तेदार आए हुए हैं और ये तीनों तो ये क्या स्कूटियां लेकर आए हुए हैं। ये तीनों तो बहुत ही सुंदर लग रही हैं। और ये दोनों बच्चे क्या कर रहे हैं? अरे ये क्या, इतनी सारी नई नई गाड़ियों के साथ खेल रहे हैं। चलो सबसे पहले इस सफेद रंग वाली को चला के देखते हैं। अरे ये क्या, ये तो चलने वाली है। चलो इस दूसरी वाली, अरे ये क्या, ये तो सभी गाड़ियां तो चलने वाली लग रही हैं। ये पीली वाली, अरे वाह बहुत बढ़िया। लेकिन ये क्या, इन दोनों बच्चों के घर जो रिश्तेदार आए हुए हैं इनको खाने के लिए यहाँ पर ना नमकीन और बिस्किट कुछ भी नहीं रखा हुआ है। चलो इन सभी के लिए लेकर आते हैं। चलो बच्चे चलो, सबसे पहले अपने मम्मी जी से पूछ लो। ये क्या, मम्मी मम्मी मैं रिश्तेदार के लिए नमकीन और बिस्किट लेने के लिए जा रहा हूँ। ठीक है ठीक है बेटा जाओ और जल्दी से लेकर आओ। चलो छोटे वाले बच्चे तुमको चलना है। चलो देखो तुमको लेकर कौन जाने वाला है। अरे ये क्या, ये तो कोई ट्रक आ गई। चलो सबसे पहले छोटे छोटे खिलौनों को यहाँ घर के अंदर रख देते हैं। इसके बाद इसी वाले ट्रक के ऊपर ये छोटा सा बच्चा बैठकर चलेगा और अपने रिश्तेदारों के लिए नमकीन और बिस्किट लेकर आएगा, क्योंकि आज इन सभी को केवल चाय ही मिली है पीने के लिए। चलो छोटे वाले बच्चे तुम चलते रहो इसी वाले ट्रक से धीरे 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 धीरे। अरे ये क्या, रुको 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 रुको, सामने से कोई एक और ट्रक आ रही है और ये क्या लेकर आ रही है? अरे ये क्या, ये तो तरबूज लेकर आ रही है, ये संतरे, ये अमरूद और ये पपीते लेकर जा रही है। जाते रहो तुम, यहाँ पहले बगल से होते धीरे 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 चले जाओ। चलो छोटे वाले बच्चे अब तुम आराम से धीरे धीरे चल सकते हो। अरे ये क्या, रुक जाओ एक बार तुम और रुक जाओ। यहाँ पर ये बुलेट वाली बाइक से और इस दो दो लड़कियां क्यों आई हुई हैं? ये दोनों लोग आई हुई हैं। अरे ये क्या, एक ट्रैक्टर, जेसीबी, फिर ट्रैक्टर, दो दो ट्रैक्टर और जेसीबी से मुलाकात करने के लिए ये आदमी आया हुआ है इस वाले ट्रैक्टर के पास और ट्रैक्टर से बोल रहा है, चलो चलो मेरे खेत चलो, मेरे खेत में बुआई करना है। इस पर ये ट्रैक्टर बोला, ठीक है चलो जाओ ट्रैक्टर, आराम से तुम पहले अपने बाइक को लेकर पीछे जाओ और साथ में ट्रैक्टर वाले भाई तुम भी जाते रहो और खेत में फसल की बुआई कर दो। ये दूसरी छोटी छोटी लड़की आई हुई है जेसीबी के पास, इसके लिए नया नया घर बनाना है, जाओ तुम भी जाओ और तुम्हारे साथ में ये जेसीबी भी जा रही है, जाओ जेसीबी वाले भाई आराम से तुम नया नया घर बना दो। अरे वाह बहुत बढ़िया, और ये ट्रैक्टर तो आराम करेगा, इसको काम करने के लिए कुछ भी नहीं है। चलो यहाँ से चलते हैं इस वाले बच्चे को लेकर, इसको आज नमकीन और बिस्किट लेने के लिए चलना है। अरे ये क्या, रुको, यहाँ पर तो किसी का जन्मदिन है। ये दोनों कौन है? ये दोनों तो इस बड़ी सी जलपरी रानी की छोटी छोटी बेटियां हैं। आज इन दोनों का जन्मदिन है। यहाँ पर तो स्वादिष्ट वाला केक आया हुआ है और जन्मदिन में कौन कौन आया हुआ है? अरे ये क्या, कोई स्कूटर से आया हुआ है, एक इस वाले स्कूटर से और दूसरा आदमी इस वाले स्कूटर से आया हुआ है। अरे वाह, और ये दोनों क्या क्या लेकर आए हुए हैं? अरे ये क्या, कोई छोटा सा हेलीकॉप्टर लेकर आया हुआ है इस जलपरी के लिए, छोटी सी जलपरी के लिए। और दूसरी वाली के पास में क्या आया हुआ है? ये दूसरा आदमी क्या लेकर आया हुआ है? अरे ये भी छोटा सा हेलीकॉप्टर लेकर आया हुआ है। अरे वाह बहुत बढ़िया, आज तो इन दोनों का जन्मदिन है और केक को खाने के लिए दो दो आदमी स्कूटर से आए हुए हैं। आओ धीरे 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 चलते रहो और तुम यहाँ किनारे रुके रहो, अभी तुमको मिलेगा केक को खाने के लिए। और ये दूसरा वाला आदमी, तुम भी आओ, धीरे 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 यहाँ रुके रहो, अभी तुमको भी मिलेगा केक। अरे ये क्या, कोई ढोलक बजाने वाला डोरेमोन भी आया हुआ है। चलो यहाँ से केक को कट करेंगे। अरे ये क्या, इस वाले केक को कौन कौन खाएगा? खाने के लिए ये दो आदमी जो स्कूटर से आए हुए हैं और ये डोरेमोन आया हुआ है। चलो यहाँ से छोटे वाले बच्चे को लेकर चलते हैं, नहीं तो इसको देर हो जाएगी। इसको लेना है बिस्किट और नमकीन, चलते रहो। अरे ये क्या, ये तो गुड्डो का घर है, एक गुड्डा और इसके बगल में एक और गुड्डा। इन दोनों गुड्डों के पास में भी एक कोई ट्रक, बड़ी सी ट्रक है। चलो पहले ट्रक को बाहर निकाल के देखते हैं। अरे इसमें क्या रखा हुआ है? अरे ये क्या, ये तो खेलने वाली गाड़ियां हैं। चलो इसको बाहर निकालेंगे। और एक और कोई खेलने वाली गाड़ी। अरे ये क्या, ट्रक वाले भाई जाओ तुम अंदर फिर से खड़े हो जाओ। इन दोनों गुड्डों के पास में खेलने वाली दो दो गाड़ियां। और खाने के लिए ये क्या, कोई ऑटो रिक्शा तो तरबूज लेकर आ रहा है। अरे वाह, स्वादिष्ट वाला तरबूज, thank you auto rickshaw वाले भाई, तुम्हारा बहुत बहुत धन्यवाद। अब तुम धीरे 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 जा सकते हो। और ये क्या, कोई एक और छोटी सी ट्रक भी आ रही है। ये अपने साथ क्या लेकर आ रही है? अरे ये तो पानी लेकर आ रही है, दो दो बाल्टी पानी, एक बाल्टी पानी तो ये वाला गुड्डा और इस दूसरे वाले गुड्डे के पास में एक और बाल्टी पानी। जाओ, तुम्हारा भी बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया। चलो इस छोटे वाले बच्चे को अब लेकर चलेंगे। चलते रहो, धीरे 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 से चलते रहो और चलो। अरे बच्चे रुको रुको रुको, ये क्या, मुझे लगता है दुकान तो आ गई। ये देखो दो दो दुकानदार हैं और इन दोनों दुकानदार के पास में ये क्या बहुत सारे बिस्किट रखे हुए हैं और ये नमकीन भी रखा हुआ है और यहाँ पर तो चिप्स भी रखा हुआ है और ये क्या अरे टॉफियां भी रखा हुआ है। अब बताओ बच्चे तुमको क्या चाहिए? इस पर ये बच्चा बोलता है मुझे रिश्तेदार मेहमान के लिए बिस्किट और नमकीन लेना है। ठीक है ठीक है बच्चे तुम रुके रहो, चलो यहाँ से नमकीन और बिस्किट लेकर चलते हैं। सबसे पहले इस वाले बिस्किट को लेकर चलेंगे। ये लो अपने रिश्तेदार के लिए बिस्किट ले लो। और ये क्या, चलो एक पैकेट बिस्किट तुम आओ ले लो। अरे वाह बहुत बढ़िया। और ये क्या, रिश्तेदार के लिए नमकीन, नमकीन तो यहाँ रखी हुई है, चलो नमकीन को भी ले लो। आप बताओ तुमको क्या चाहिए? चलो इसको टॉफियां देंगे खाने के लिए, यहाँ तो बहुत सारी टॉफी है। चलो यहाँ से दो टॉफी लेकर चलेंगे। ये लो छोटे वाले बच्चे तुम्हारे लिए टॉफी और तुम्हारे रिश्तेदार के लिए नमकीन और बिस्किट हो गया। अभी तुमको लेकर चलते हैं, रुको अभी तुम पहले यहीं रुके रहो। और देखो इस वाले दुकानदार के पास में कौन कौन आया हुआ है। अरे ये क्या, कोई जेसीबी चलाने वाला आदमी आया हुआ है। इस जेसीबी चलाने वाले आदमी को क्या चाहिए? इस पर ये बोलता है मुझे चिप्स चाहिए। अरे ये क्या, चिप्स तो यहाँ रखी हुई है, यहाँ तो दो दो प्रकार के हैं। चलो इसको ये वाला लेकर चलेंगे। अरे वाह, यहाँ से ले लो, थोड़ा सा एक पैकेट ले लो। ये लो, आराम से तुम चिप्स लेकर अब यहाँ से जा सकते हो। धीरे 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 जाते रहो। और ये क्या, कोई हेलीकॉप्टर से भी आया हुआ है। अरे वाह, ये तो बहुत ही प्यारा हेलीकॉप्टर है। चलो इसको भी, ये क्या, यहाँ तो टॉफियां भी रखी हुई है, जो तुमको चाहिए आराम से ले सकते हो। छोटे वाले बच्चे अभी तुम रुके रहो, अभी तुमको लेकर चलेंगे तुम्हारे घर पर। चलो पहले देखो आगे की कहानी में क्या हो रहा है। अरे ये क्या, ये सुंदर सा बड़ा सा घर किसका बना हुआ है? यहाँ तो कोई लड़की इस वाले कुर्सी के ऊपर बैठकर क्या कर रही है। इसके पास में तो खाने के लिए बनाना केला और हाथों में पहनने वाली चूड़ियां और इतनी सारी चूड़ियां तो घर के अंदर रखी हुई है। और ये क्या, बालों को कंघी करने वाला और ये बालों में लगाने वाला भी आया हुआ है। ये लो इसके बालों में लगा देते हैं। अरे वाह, और यहाँ सामने ये क्या, दो छोटे छोटे बच्चे, ये दोनों क्या पढ़ाई कर रहे हैं। ये वाला बच्चा तो ए बी सी डी याद कर रहा है और ये दूसरा वाला बच्चा तो छोटा बड़ा याद कर रहा है। जिसको सबसे पहले याद हो जाएगा, जिसको ए बी सी डी याद हो जाएगा उसको खाने के लिए सेब और खेलने के लिए कोई छोटी सी कार मिलेगी। और जिसको ये याद हो जाएगा उसको क्या मिलेगा? अरे ये क्या, खाने के लिए गाजर और खेलने के लिए कोई बड़ी सी गाड़ी। तुम जल्दी जल्दी दोनों बच्चे खूब मन लगा के पढ़ाई करो, छोटे बच्चों को जरूर पढ़ाई करना चाहिए। और ये कार क्या लेकर आई हुई है? अरे ये तो ऑटो में लगाने वाली है। ये किसके लिए लेकर आई हुई है? इनकी प्यारी सी मम्मी जी के लिए। ये देखने में बहुत ही प्यारी सुंदर लग रही है। ये कार तो बहुत ही अच्छी है, धन्यवाद कार। आराम से तुम धीरे धीरे पीछे चले जाओ। आज तो यहाँ की कहानी देखने में बहुत मजा आया। अरे ये क्या, छोटा सा बच्चा तो घर के अंदर जाकर बैठा हुआ है, बहुत ही प्यारा सुंदर लग रहा है। चलो यहाँ से चलते हैं आगे की कहानी में। अरे छोटे वाले बच्चे चलो तुमको लेकर चलते हैं। तुमको नमकीन और बिस्किट कहाँ लेकर जाना है अपने रिश्तेदारों के लिए। धीरे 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 से चलते रहो।
इन दोनों गुड्डों के घर के सामने से होकर तुम धीरे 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 चलते रहो। और यहाँ पर ये क्या, यहाँ पर तो दो दो जलपरी, छोटे छोटे जलपरी का जन्मदिन मनाया जा रहा है। चलते रहो तुम, धीरे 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 से चलते रहो। अरे रुको रुको, ये क्या, तुम्हारे सभी रिश्तेदार तो यहाँ बैठे हुए हैं। चलो इनको खाने के लिए नमकीन देते हैं। ये क्या, नमकीन आई हुई है, आराम से। ये क्या, इन सभी को खाने के लिए नमकीन मिल जाएगा। अरे वह बहुत बढ़िया, इसमें भी थोड़ा सा, और ये आखिरी वाली प्लेट इसमें भी थोड़ा सा। अब ये क्या, तुम सभी लोग चाय पी लो और नमकीन चबा लो। और ये क्या, बिस्किट भी आया हुआ है। चलो सभी बिस्किट को यहाँ नीचे रख देंगे। अब इन सभी रिश्तेदारों की बहुत सेवा हो गई, खातिरदारी हो गई। चलो छोटे वाले बच्चे, अब तुम जाकर अपने यहाँ इस वाले चारपाई के ऊपर आराम से बैठ सकते हो। और तुम्हारे पास तो टॉफियां, एक टॉफी इस वाले बच्चे के लिए और दूसरे वाले बच्चे के लिए दूसरी वाली टॉफी। चलो इस वाले ट्रक का धन्यवाद बोलते हैं। Thank you truck वाले भाई, तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया, जाते रहो। आज तो यहाँ की कहानी देखने में बहुत मजा आया। अगर आप सभी को आज की कहानी पसंद आई हो तो इस वाले कहानी को लाइक करिएगा। मिलते किसी दूसरी अच्छी सी कहानी में। बाय।
गाइस, इस वीडियो में हमने देखा, अपना रिएक्शन दिया और अभी हम बात करेंगे इस वीडियो की। गाइस, इस वीडियो में हमने देखा कि कैसे कप्पू और पप्पू के घर पे मेहमान आते हैं और वो मेहमान को सिर्फ चाय पे ही सिर्फ चाय दिया जाता है। तो कप्पू और पप्पू को बहुत बुरा लगता है। कप्पू और पप्पू बाज़ार में जाते हैं और वहाँ सारे वहाँ से वो खूब सारे फ्रूट लाते हैं। फ्रूट ला के वो मेहमानों को सर्व करते हैं। उसके बाद क्या होता है कि उसका जो फ्रेंड है उसका बर्थडे होता है, तो वो बर्थडे की तैयारी करते हैं। उसके जो सारे फ्रेंड है, डोरेमोन और कौन है, स्पाइडरमैन, तो ये सारे के सारे फ्रेंड, उनके पास जो बुलेट है, किसी के पास स्कूटर है, किसी के पास रिमोट वाली कार है, तो वो सब का सब लेके उस फ्रेंड के घर पे केक का केक कट करने के लिए जाते हैं और वहाँ पे उसका केक कट करते हैं। लेकिन केक कट करने के साथ साथ उनको सारी बधाइयाँ देते हैं और गिफ्ट देते हैं।